हेलो गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों मैं अपने रूम से दो से ढाई किलोमीटर दूर आया हूं, सिर्फ इसलिए ताकि मैं आप लोगों को एक जगह दिखा सकूं जहां पे भेड़ बकरी चराने वाले लोग रहते हैं। तो वो जो है कि जगह अभी बनाया जा रहा है, अभी पूरा बना नहीं है, यहाँ पर काम चालू है। तो मैं वो चीज़ आप लोगों को दिखाऊंगा कि क्या-क्या व्यवस्था हो चुका है और कितना दूर गांव से रहना पड़ेगा और क्या-क्या बन चुका है। तो दोस्तों वीडियो के साथ पूरे लास्ट तक आप लोग ज़रूर बने रहिए। मैं आप लोगों को ले चल के दिखाता हूँ कि वहाँ पर क्या-क्या चीज़ है। दोस्तों अभी तो बहुत ही तेज़ यहाँ पर लू चलना चालू हो गया है, इसलिए मैं यहाँ पर इसके छोलदारी जो जिसमें रहने वाला छोलदारी है उसी के छांव में बैठ कर के वीडियो बना रहा हूं ताकि हवा ना आ सके और मेरी आवाज़ क्लियर आ सके। मैं जो कुछ भी आप लोगों को इसके बाद दिखाऊंगा वो बैक कैमरा से दिखाऊंगा ताकि बाद में मैं अपना आवाज़ को उस पर कवर कर सकूं। नहीं तो उस तरह से अगर हम बोल करके वीडियो बनाता हूं तो मेरा एक भी आवाज़ नहीं आएगा। इतना छुपने के बाद भी आप लोगों को शायद थोड़ा-थोड़ा हवा की आवाज़ आती होगी क्योंकि बहुत ही ज़्यादा लू बह रहा है। अब लू चालू हो गया है, अगर इस तरह से लू चालू हो जाएगा तो बहुत ही दिक्कत होगी, मुंह तो पूरा सूखने लगेगा, ओठ फटने लगेगा। दोस्तों इंडिया का मौसम तो अभी ठंड ठंड ही है, लेकिन यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि कुछ दिनों से गर्मी गर्मी जैसा मौसम हो रहा है। तो आइए मैं अपने बैक कैमरा से आप लोगों को पूरा दिखाता हूँ कि क्या-क्या व्यवस्था हो चुका है और क्या-क्या व्यवस्था होना बाकी है। हाँ तो देख सकते हैं दोस्तों ये छोलदारी है, इसी छोलदारी में जो है कि रहना पड़ेगा। जो भी व्यक्ति यहाँ पे रहेगा उसे इसी छोलदारी में रहना पड़ेगा। दोस्तों एक बार और मैं इसी छोलदारी का वीडियो बनाया था, लेकिन वो वाला छोलदारी नहीं है, उसी के जैसा है, लेकिन ये दूसरा है। ये अभी दो तीन दिन हुआ है इसको बने हुए और मैं आप लोगों को आगे ले चल के दिखाता हूँ कि और क्या-क्या जो है कि यहाँ पर बन चुका है। यहाँ पर दरवाज़ा भी है अंदर घुसने के लायक, लेकिन मैं अंदर नहीं घुसने वाला हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं रस्सी से बांधा गया है, हर जगह एक ही जैसा बांधा गया है चारों तरफ से। इधर के तरफ मैं आपको ला करके दिखाता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं पानी का टैंकर रखा हुआ है जिसमें दो पहिया है। एक तरह से समझिए कि ये जहाँ भी चाहे वहाँ ले जा सकता है आदमी गाड़ी से खींच करके, तो गाड़ी के पीछे इसको बांध करके और खींच करके ले करके जहाँ मर्जी वहाँ जाते हैं। यहाँ पर देखिए पाइप लगा हुआ है, टोटी एक लगा हुआ है। ये अभी नया बन रहा है, किसी के रहने का व्यवस्था बनाया जा रहा है। तो मैंने सोचा कि आप लोगों को ये व्यवस्था दिखा दूं कि किस तरह से लोगों को रहना पड़ेगा। यहाँ पर शौचालय है, आप लोग देख सकते हैं ये शौचालय है। और मैं आपको लोगों को बता दूं यहाँ पर बहुत कुछ अभी नहीं हुआ है क्योंकि अभी काम का शुरुआत हो रहा है। इधर के तरफ अगर आप लोग देखेंगे तो पूरा का पूरा खाली जगह मिलेगा, कोई गांव और कोई घर नहीं मिलेगा। बबुल का पेड़ मिलेगा, रेतीली जगह मिलेगा, पहाड़ी जगह मिलेगा और कुछ नहीं मिलने वाला है। आगे एक रूम की तरह दिखाई दे रहा है, वो रूम वो बस जोड़ करके छोड़ा गया है, वहाँ पर कोई व्यक्ति नहीं रहता है। बाकी उधर के तरफ पूरा का पूरा पहाड़ी पहाड़ देखने को मिलेगा। आप खुद ही देख सकते हैं, चारों तरफ पहाड़ से घिरा हुआ है और इसी बीचों बीच में रहना पड़ेगा जिस व्यक्ति को। वो सोचिए कि कैसे रहेगा, कैसे अपना गुजारा करेगा। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, अगर पुराना किसी व्यक्ति को रहने के लिए कह दिया जाए तो वो रह लेगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं वो छोलदारी है, यहाँ पर टॉयलेट बना दिया गया है, यहाँ पर पानी का टैंकर लगा दिया गया है, नहाने धोने का सब कुछ यहीं पर रहेगा और यहीं पर आराम से अपना जीवन काटेगा। इधर से मैं आप लोगों को दिखा दूं तो इधर के तरफ भी, इधर के तरफ थोड़ा नज़दीकी पर ही गांव देखने को मिल जाएगा। देख सकते हैं ये थोड़ा, ये गांव नहीं है, बस दो घर है, दो घर है। अभी वहाँ पर जा कर के मैं उसका वीडियो बनाने वाला हूँ क्योंकि उसी रास्ते से मैं आया हूँ, वही रास्ता है आने के लिए हमारे कमरे से। हाँ तो दोस्तों फाइनली अब हम कमरे के तरफ जा रहे हैं। तो यहाँ पर ये पहाड़ दिखाई दे रहा है, इसी पहाड़ के बीचों बीच से हम जाने वाले हैं और ये रोड पकड़ करके जाएंगे तो हमको ज़्यादा समय लग जाएगा, इसलिए हम शॉर्टकट जाएंगे। और ये दो चार घर जो वहाँ से दिखाया था मैं, वही दो चार घर है। अभी पहाड़ पर से चढ़ करके दिखाऊंगा तो आप लोग पूरा अच्छी तरह से देख लेंगे कि यहाँ पर कैसा घर होता है, कितना दूर दूर पर होता है। अब मैं इस पहाड़ी पे चढ़ने वाला हूँ, आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। देख सकते हैं ये मतलब कि अभी बहुत छोटा पहाड़ी है, ये कोई बहुत बड़ा नहीं है, ये तो मतलब कि टूट गया है, इसको तोड़ दिया गया है। जो सबसे बड़ी बड़ी पहाड़ी है वो थोड़ा दूरी पर है। मैं आप लोगों को इस पे चढ़ कर के दिखाने वाला हूँ पूरी तरह से, आप लोग देखिएगा। गांव भी बहुत अच्छा यहाँ से दिखाई देता है, पूरा जितना यहाँ पर गांव घर है सब कुछ दिखाई देता है। इधर के तरफ तो काफ़ी दूर गांव है लेकिन नहीं दिखाई देगा, पहाड़ी ही पहाड़ दिखाई देगा। तो इस वाले बड़े वाले पहाड़ पे हम चढ़ेंगे, तो इस बड़े वाले पत्थर पे चढ़ करके अगर हम देखेंगे तब जा कर के पूरा का पूरा दिखाई देगा। तो आइए हम जो है कि चढ़ते हैं इस पे। हवा बह रहा है दोस्तों, इसलिए मैं अलग से आवाज़ इस पे डाला हूँ।
तो यहाँ पर हम चढ़ चुके हैं और यहाँ से आप लोग देख सकते हैं इधर के तरफ तो पहाड़ी पहाड़ है, लेकिन पहाड़ के किनारे आप लोग देखेंगे तो कुछ घर दिखाई दे रहा है, लेकिन वो काफ़ी दूर है। लेकिन इधर के साइड में देखेंगे तो चारों तरफ पहाड़ के किनारे घर दिखाई देते होंगे, इधर के तरफ भी घर दिखाई दे रहे हैं। वहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, वो जो दो मंजिला मकान दिखाई दे रहा है, पूरा इधर क्षेत्र में दो मंजिला मकान दिखाई दे रहा है, ये देख सकते हैं। वहीं पर मेरा कमरा है, वहाँ से मैं आया हूँ। और इधर के तरफ जो है कि जाने के लिए रास्ता है, ये साइड से जाएंगे, वो एक छोटा सा जंगल की तरह दिखाई दे रहा है, मानो बहुत सारा वहाँ पे पेड़ है, तो उसी के रास्ते से हमको घूम करके जाना है। और ये देख सकते हैं बहुत ही करीब में घर है, दो तीन घर है, तो ये बहुत ही करीब में है। और पूरा चारों तरफ आप लोग देख सकते हैं खाली खाली ज़्यादा मिलेगा, दो तीन घर यहाँ मिलेगा, दो तीन घर वहाँ मिलेगा, दो तीन घर वहाँ मिलेगा। और वहाँ पर नया घर एक बना हुआ है और दो तीन घर वहाँ पर मिलेगा। मतलब इसी तरह से करके बहुत दूर दूर घर यहाँ पर देखने के लिए मिलता है, करीब में नहीं देखने के लिए मिलता है। तो अब हम पहाड़ी से उतर करके घर के तरफ जाएंगे। हाँ तो देख सकते हैं कितना बड़ा बड़ा पत्थर है, इसी पत्थर के माध्यम से हम उतरने वाले हैं। यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा ज़्यादा गैपिंग है, तो इसलिए अंदर छोटा सा पत्थर है, या इसी के रास्ते हम उतर जाएंगे। और हम जो है कि अब अपने कमरे पर जा रहे हैं।
हाँ तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोग। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। और जो कुछ भी जानकारी आप लोगों को पूछना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर जानकारी रहेगा तो ज़रूर ही बताने का कोशिश करूँगा। दोस्तों अभी के लिए बाय बाय, फिर मिलेंगे आपसे किसी अगले वीडियो में।